अर्याना के कैथल का जहां इनालों की बड़ी रैली जा रही है जिसे इंडिया नाशनल लोग दले नाम दिया इस सम्मान रैली बस आपसे थोड़ी दिर में उप्रकाश चौटाला खताब करने वाले हैं इस रैली को आज की अथल में भी रैली का आयोजन किया गया है इनालों की तरफ से हैं इसी विपक्ष के कई चेहरे इस रैलीوس में नजर आहे हैं आपको उधना दारं कर्म एहम लोगों को इस रैली के लिए नियोता दिया गया है तमाम एहम चेरे स्टेज पर नजर आ रहे हैं आप देखिए फारुख अब्दुल्ला के सित्यागी सुखबीर सिंग बादल डारिक उब्राइन और यह उम्प्रुकास चौटाला अपने संबोधन के लिए तयार हाम उमर बुदर्गो नोजवान साथियो और इस कृष्वी परधान देश के उजवल भविश्य अजीद प्यारे बच्चो काफे लब्वे समय के बाद मुझे आप लोगों के बीच में आने का उसर मिला है मैं तो गाओं का आदमी हूँ, केट से जुड़ा हुआ हूँ, अरेक के दुख सुख में, गमी खुशी में, गाओं गाओं में हानना फिरना मेरी आदत रही है लेकिन दो हजार पांच में, जब हमारी सरकार चली गई थी, कांग्रेस पार्टी की सरकार ने, एक साजिस और सडियंतर करके, मुझे दस साल के लिए जेल भीज़वा दिया था दोश मेरा यही था, कि हमारी सरकार के वक्त में, मैंने 30,206 पड़े लिखे युवकों को नोकरी दिलाई थी जिन बच्चों को नोकरी मिले, उनकी तो त्रक्की हो गई, लेकिन नोकरी दिलाणे वाड़े को, दस साल की सजा हो गई और फिर एक दुश परचार फैलाया, कि अब चुटाला तो जेल में मरेगा, और इंडियन नैशनल लोकदल पार्टी समाप्थ हो जाएगी आप सभी बदाई के पात्र हैं, कि मेरी गैर हाजरी में, आपने संख्षन को पहले के मुकाबले में, ज्यादा मस्पूर्थी परदान की थी ये बात आप रम नहीं कह रहे हैं, समुचे देश के राजनित्तिक पार्टियों के अग्रणी नेता इस बात की स्राना करते हैं, कि संख्षनात्मक दरश्टी से, आज इंडियन नेशनल लोगतल पार्टिय का कोई मुकाबला नहीं, परिस्तितियां बदल रहे हैं, हालात आपके पक्ष में जा रहे हैं, अब ज्यादा लंबा सुमें, आपको इंतजार नहीं करना पड़ेगा, इस देश में जो लोग रस्ता बटक गए थे, गुम्रा हो गए थे, बैकालिये गए थे, या जो सत्ता का सुख भोगने के लिए, विभिन राजनेतिक पार्टियों को छोड़ कर सत्ता पक्ष में चले गए थे, आज ही वपने आपके साथ जुड़ना चाहते हैं, हमारा किसी से कोई द्वेश नहीं है, हमारा किसी से कोई विरोध नहीं है, मैं आप सबसे निवेदन करूँगा, कि उन पिछड़े वे लोगों को मना लें, पुछकार लें, और उन्हें साथ मिला लें, ताके हम चौधरी देविलाल जी के स्वप्नों को साकार कर सके, चौधरी देविलाल जी जनम से लेकर के आखरी सांस तक, इस देश के आम नागरिक की मूल भूत जूरियात, पूरी करने के लिए निरंतर संगर्ष में जूजते रहें, प्रदात आंतरिक परनाली में जमता के सायोग और सबर्थन से सरकारे बनी हैं, बनी बनती हैं, और चौनिवी सरकार के जुम्मवारी होती है, कि वो जन्हित की भलाई के लिए लोगों का सायोग और समर्थन करें, हरियाना प्रदेश के मौजुदा मुख्य मंत्री ने मुख्य मंत्री का पद भार संबालने के बाद एक गोश्ना की थी, कि हरियाना में जिस किसी भाई को किसी प्रकार की कोई तकलीफ हो, तो चंडिगर मेरी कोठी प्राए मैं उसकी हर मुश्किल को हाल करूँगा, उन्हें ज्यादा से ज्यादा सुभिदा प्रदान करूँगा, मैंने ये बात नोट कर ले, मुझे एक दफ़ा चंडिगर जाने का अफसर मिला, और चंडिगर में मैं अपने किसी मित्र से मिलने के लिए जा रहा था, जिस सड़क सर में जा रहा था, उसी सड़क पर मुख्य मंत्री निवास भी था, मुझे उज्याद आ गया, और मैंने सरकार बढ़ने के बाद, पहली कलम से एक घोशना की, कि अब आपको सरकार के पास नहीं जाना पड़ेगा, बलके सरकार आपके पास आएगा, परजात आंत्रिक परणाली में जनता के सायोग और समर्थन से सरकारे मनती है, और पर चुनेवे सरकार की जुम्मवारी होती है, कि वो जन हीत के कामों में रूची ले, और कोई निकम्मी सरकार, अगर ये सब करने में समर्थना हो, तो फिर उस सरकार को बदल देना चाहिए, आपके सायोग और समर्थन से जब आपहारी सरकार बढ़ी, तो मैंने पहली कलम से एक फैसला लिया, कि हम लोगों को सरकार के पास नहीं जाना पड़ेगा, बलके सरकार स्वेमा आपके पास आए, और हमने एक कानून बढ़ाया, कि हम लोगों को अगर कोई कठनाई होगी, तो लोग सरकार के पास नहीं, लोगों के पास जाए, और लोगों के शिकायतें दूर करें, यह मेरे कहने कि आप सकता नहीं, आप समुच्चे देश के लोग बैठे, मुख्य मंत्री का पदभार संबालने के बाद, मैं जब भी किसी गाउं में जाता था, सरकार आपके दूर कारिय करम के तैत, गाउं के लोगों के दिक्कत और कठनाईयों को दूर करता था, आप सारे लोग बैठे हैं क्या आपके गाउं में मैं आया था क्या नहीं आया था, और आपने जो मांग रखे, तो सारी आपकी माने गई कर नहीं माने गई, मैं आपके फिर वाइदा करता हूं, राज बनाना तो आपका काम, लेकिन सरकार बनने के बाद, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, आपको सारी सुविदाएं मिलेंगी, हमारी सरकार बनने के बाद, जो सडके हमारे वक्त पे बनी थी, वो तूट गई, उनकी मर्मत ये सरकार नहीं कर पाई, हम उन सडकों की मर्मत करेंगे, और नहीं सडकें और बढ़ाएंगें, बे मोस्मी बारिश की वज़े से, फसलों का जो नुक्षान हुआ है, उसकी भरपाई ये सरकार नहीं कर पाईगी, मैं आपसे वाइदा करता हूँ, कि हमारी सरकार बनने के बाद, आपकी फसल का, ज़्यादा से ज़्यादा मुआफ़ा हम देंगें, इस लुटेरी सरकार ने, लोगों की जेप पलडाका डालने के लिए, स्वर्गिय चौधरी देविलाल जी के द्वारा, जो सम्मानित वर्दावस्ता पैंशन मुकर की थे, उस पैंशन को भी काटने का काम किया है, हमारी सरकार बनने के बाद, हम उन बुडों की कटे हुई पैंशन का पैसा, मैं ब्याज के उनके घर विजवाएंगा, बुडे भुजर्गों को साथ जार पांचो रुपे महवार, वर्दावस्ता पैंशन देंगा, और केवल पुर्षों को नहीं, महिलाओं को भी उतना ही पैंशन देंगा, यानि हर घर में बुडे और बुडिया को साड़े साथ हजार रुपया की बजाए पंद्रा हजार रुपया महिना आएगा, आपको कोई दिक्कत भी आएगा, आजकल महिलाओं को दिक्कत आती है, खाना बनाने के लिए, और सोई घर में, गैस के सलेंडर रोज महेंगे हो रहे हैं, हमारी सरकार बनने के बाद, हर घर में, हर महिने, एक सलेंडर और ग्यारा सो रुपय मुफ्त विजवाने का काम करें, हम हर बच्चे को निशुल्क शिक्षा देंगा, पढ़ने वाड़ा बच्चा, अगर पढ़ाई के दोबार बीमार हो जाए, तो उसका मुफ्त इलाज करवाएंगे, उस बच्चे के माबाप ने, अगर किसी मजबूरी में, वोट चाहिए कहीं भी दिया हो, हम इसमें गोट की राजनित्ती का दखल नहीं मानेगे, हम हर बच्चे को नोक्री देंगे, और जब तक उन बच्चों को नोक्री नहीं मिलेगी, उन्हें हर महीने 21,000 रुपे बेरोजगारी भत्ता देंगे, ताके उन्हें कोई दिक्कत ना आए, हमारी सरकार बढ़ने के बाद, स्कूलों की जो इमारते गिर गई है, हम उनकी मरमत कराएं, स्कूलों में मास्टर बिज़वाएं, आस्पतालों में जो डाक्टर और दवाईयों की कमी है, हमारी सरकार बढ़ने के बाद हम डाक्टर और दवाईयों का प्रबंद मुफ्थ करने का काम करें हमारी सरकार बढ़ने के बाद हम अनेक प्रकार की सहुलियात आपको देख इसलिए आप से निमेदन करने आया हूँ कि आप सब मिल करके जनी सारी बातों पर काम करना शुरू करें आपको कुछ करने की दुरूरत नहीं जब भी मुका मिले आप एनक के निशान के आगे का बटन दबा दिया करें फिर सरकार आपकी बढ़ें और आपको 2024 का इंतिजार नहीं करना पड़ें आपकी जब सरकार बढ़ेंगे तो हम आपको सारी सुविदाय परदान करें आपको कोई दिक्कत नहीं आएगगे इसलिए मैं कोई लंबा चुड़ा भाशन नहीं देना चाहूंगा आप हर प्रिष्टिती से भली भांतिया उगत सीधी जब्टी भाश्या में एकी बात कहना चाहूंगा राज बना लो फिर थारे सारे खोट में काड़ेंगे आपको मेरे कहें पर यकीन है तो फिर मैं आपसे वाइदा करता हूँ कि आपको सारी सुविया तब महिया करेंगे मैं सिरफ आज तो आपसे मिलने आया हूँ मेरा कोई वेक्तिगत स्वार्थ नहीं है मेरा कोई राजनेतिक स्वार्थ नहीं है हम तो स्वर्गी है चौधरी देविलाल जी के स्वपन साकार करने के पक्ष्टर है इसलिए आपसे तो नमबर निवेदन कर रहा हूँ कि आप रहली तो क्या मेरी आप सब कोई आवाज पर नुचावर कर दें और करने को तयार रहते हैं पिछले 19-20 सालों से जो कठिन काम रहा है उसमे में आपने भरपूर सायोग वा समर्थन दिया है जिसका मैं बहुत शुकर बुजार अब आप जन समू से हाथ जोड़ कर विंती है कि ये जो अबै सिंग है इसको तुम्हें सौपतफ इसके हाथ मश्पूत करो और काम्याब बनाओ मेरा अशिरवार आमेशा इसके साथ और रहेगा ये किसी भी प्रकार की गल्टी अगर करेगा तो मैं इसके कान खीच दियूँगा जब तक मेरी लगों में चौधरी देविलाल जी के खून का आखरी कत्रा भी रहेगा इस संगर्ष के लड़ाई में हमेशा आपके साथ रहूँगा इसी के साथ आप सभी को राम राम वालेकम सलाम सच्छी एकार जैहिंट और जैहिनेलो कहें कि आप से यादत चाहता हूँ आप से निवेदन करूँगा कि आप लाकों की संख्या में आए रस्ते खराब है सड़के टूटी हुई है पाणी से भरी पड़ी है इसलिए आप आराम से जाए कोई दुर घटना ना घट जाए बस यही बात कहने आपके बीच वाया हूँ आप में मेरा जो साथ दिया मैं इसके लिए आपका अबहर वेक करता हूँ और आपको वाईदा देता हूँ कि आपके हर दुख सुख में आपके साथ रहूँगा आपको हर परकार की सहुलिया परदान करूंगा पत्रकार और चायकार साथियों से भी खास दोर से दिविदन करूंगा कि इन सारे हालात को अपनी कलम से चाप करके लोगों के पास बिजवाये ताकि लोग इन प्रिष्टितियों का मुकामला कर सके आप समका बहुत बहुत धन्यवाद